हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपकी कंटिन्यू चल रही होगी। साथियों, सिक्सटी नाइन BPSC के बाद सभी छात्रों के इंतजार है कि आखिर सेवेंटीन्थ BPSC का NOTIFICATION कब आएगा, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थियों का प्रीलिम्स क्लियर नहीं हो पाया, चूँकि इस बार पैटर्न में अचानक बदलाव किया गया था। या वैसे अभ्यर्थी जो पहली बार BPSC के लिए एलिजिबल हुए हैं तो वो सिक्सटी नाइन्थ में अपीयर नहीं हो पाए थे, तो सेवनटीन्थ का यहाँ पे इंतज़ार है उनका। तो फाइनली यहाँ पे NOTIFICATION से रिलेटेड अपडेट आ चुकी है और ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। यहाँ पे देखेंगे हम लोग, तो यहाँ पे देखेंगे आप, ये चेयरमैन सर अतुल प्रसाद जी का यहाँ पे ट्वीट आया है। We are planning to have C C E P T every year on thirteenth of September and mains in the first week of January every year. तो यहाँ पे चेयरमैन सर का कहना है कि हम लोग एक प्लान बना रहे हैं कि जो कंबाइंड कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन यानी सिविल सर्विस की एग्जाम होती है BPSC द्वारा, वो हम लोग प्लान बना रहे हैं कि हर साल आपका तीस सितंबर को आयोजित किया जाए और जो उसका मेंस होगा मुख्य परीक्षा वो जनवरी के फर्स्ट वीक में आयोजित किया जाए हर साल, यानी एक हर साल फिक्स डेट रखा जाए। एंड नीचे यहाँ पे उसके रिगार्डिंग ही अपडेट है। So integrated sixty nine C C E mains exam is likely to be held from three to seventh January, यानी यहाँ पे जो आपका उनहत्तरवीं का मेंस का एग्जाम डेट है वो तीन से सात जनवरी के बीच में संभावित इसलिए बताया जा रहा है कि हो सकता है दो हज़ार चौबीस के जनवरी के तीन से सात जनवरी के बीच में आपका इसका मेंस कंडक्ट करवा लिया जाए सिक्सटी नाइन्थ का। और यहाँ पे seventeenth C C E P T on thirteenth of September और सत्तरवीं जो BPSC है उसका पीटी का यानी प्रारंभिक परीक्षा आपका तीस सितंबर को आयोजित किया जाएगा। T R E is also likely to be held in the last week of August every year. और जो आपका टीचर के लिए जो प्लानिंग किया गया शिक्षा विभाग और BPSC के मध्यस्थता करके कि हर साल इसका वैकेंसी आएगा और इसके लिए अगस्त के लास्ट वीक में एग्जामिनेशन कंडक्ट कराने का प्लानिंग BPSC द्वारा किया जा रहा है। तो यहाँ पे जो सत्तर BPSC के लिए इंतज़ार कर रहे थे आप लोग कि भले ऐसा अनुमान लगाया जा रहा था कि आपका अप्रैल या मई जून में इसका एग्ज़ाम कंडक्ट कराया जा सकता है, लेकिन ये जैसा अपडेट है अभी उसके अनुसार आपका तीस सितंबर को आयोजित किया जा सकता है दो हज़ार चौबीस में आपका। तो अभी से अगर देखें तो आपके पास यहाँ पे दस मंथ का समय है प्रीलिम्स में, और यहाँ पे मेंस का जो एग्ज़ाम है आपको काफ़ी कम समय मिलता है, चूँकि तीस सितंबर को आपका यहाँ पे प्री प्री का एग्ज़ाम होगा और जनवरी के फर्स्ट वीक में ही आपका यहाँ पे मेंस का एग्ज़ाम ले लिया जाएगा। तो आपके पास सिंपली बचता है अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर बचता है, यानी तीन मंथ का समय बचता है और इधर दस मंथ का समय है। यहाँ पे आप समय देख करके बहुत सारे अभ्यर्थी इसका गलत यहाँ पे गलती करेंगे, क्योंकि ज़्यादा समय देखकर लगता यही है कि अभी तो समय है हम कर लेंगे, लेकिन ये गलती आपको नहीं करना है। पैटर्न बदला है इस बार, आपको दोनों को साथ लेके चलना है, यानी मेंस और प्रीलिम्स दोनों साथ लेके चलिएगा।
दोनों यानी फिफ्टी फिफ्टी दोनों फोकस करना है आपको, चूँकि दस महीने अगर केवल आप प्रीलिम्स पे फोकस करते हैं तो तीन महीने आपको काफ़ी कम पड़ जाएंगे मेंस के लिए और दस महीने काफ़ी हो जाते हैं प्रीलिम्स के लिए। तो यहाँ पे अभी से भी अगर आप आठ से दस घंटे स्टडी करते हैं और आठ से दस घंटे में अगर आप फिफ्टी फिफ्टी समय देते हैं तो पाँच घंटे प्रीलिम्स के लिए और या अगर आप चाहें तो यहाँ पे तीन घंटे ही प्रीलिम्स के लिए दीजिए और पाँच घंटे यहाँ पे अगर आठ घंटे भी स्टडी कर पाते हैं तो मेंस के लिए दीजिए। और चूँकि अगर आप मेंस में ज़्यादा फोकस करते हैं तो मेंस के साथ साथ आपका चूँकि अब कंसेप्ट यहाँ पे डेप्थ में जा रहा है तो अगर आपका मेंस का तैयारी रहेगा तो प्रीलिम्स का ऑटोमेटिक उसमें आपका कंसेप्ट बनते चला जाएगा। तो यहाँ पे आप मेंस को इग्नोर नहीं कर सकते हैं, क्योंकि अब हर बार तीन से चार बार प्रीलिम्स निकालने से अच्छा है कि एक बार अच्छे से तैयारी कर लें हम। अगर एक बार ढंग से तैयारी कर लेंगे तो आपका मेंस के साथ साथ आपका प्रीलिम्स भी हो जाएगा, और अगर केवल प्रीलिम्स पे फोकस करते हैं तो आपका मेंस फिर दिक्कत हो जाएगी। तो जो इस बार पैटर्न था, सबसे पहला काम, अभी आपके पास काफ़ी समय है, अगर आप सेल्फ स्टडी कर रहे हैं या किसी इंस्टीट्यूट के माध्यम से जुड़े हैं तो पहला आपका काम है कि जो सिक्सटी नाइन्थ का इस बार प्रीलिम्स हुआ उस पेपर को एक बार उठाइए और उसको एनालाइज कीजिए, सॉल्व कीजिए, कहाँ पे आपसे उसमें जो कंसेप्ट है कहाँ पे आप मिस कर रहे हैं, तो कितना आपको मेहनत करने की ज़रूरत है, सारा चीज़ वहाँ से आपको एनालाइज हो जाएगा। और उसके बाद आप फोकस कीजिए अपने स्टडी पे मेंस के साथ में, यानी आपका जो स्टडी होना चाहिए वो मेंस कम प्रीलिम्स होना चाहिए, ताकि आप फाइनल सिलेक्शन ले सकें। तो ये अपडेट है आपका वैकेंसी को लेकर के जो 70th BPSC है, इसके रिगार्डिंग बहुत जल्द हम लोग अपडेट लाएंगे कि कितना वैकेंसी आने का इस बार उम्मीद है। तो चैनल से नए हैं तो चैनल को जुड़ करके और सब्सक्राइब कर ले चैनल को। इसके रिगार्डिंग सेवनटीन से रिगार्डिंग कैसे आपको प्रिपरेशन करना है, हर तरीके से यहाँ पे आपको अपडेट किया जाएगा। तो मिलते हैं नए अपडेट में। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़ जाए। धन्यवाद।